इस समर सीजन में अगर आप अपने लिए एक एयर कंडीशनर लेने के लिए प्लान कर रहे हैं और confuse है 3 Star और 5 Star रेटिंग के एयर कंडीशनर के बीच में, और आपके मन में कुछ सवाल हैं जैसे कि क्या 3 Star रेटिंग एयर कंडीशनर जो है वो 5 Star रेटिंग के एयर कंडीशनर के मुकाबले कूलिंग कम करता है, इन दोनों ही एयर कंडीशनर के बीच में पावर कंजप्शन का कितना डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर आपकी ये सारी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम आपको 3 Star और 5 Star दोनों ही एयर कंडीशनर के बीच में डिटेल इंफॉर्मेशन देंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं और वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि इसी तरीके के यूजफुल वीडियोस आपको हमारे चैनल पर टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे, जो कि आपका नॉलेज बढ़ाते रहेंगे। बात करते हैं कि दोस्तों क्या 3 Star का एयर कंडीशनर जो है वो 5 Star रेटिंग के एयर कंडीशनर के मुकाबले आपको कम कूलिंग प्रोवाइड करेगा। तो दोस्तों ऐसा कोई भी फैक्ट नहीं है। कूलिंग डिपेंड करती है एयर कंडीशनर की कूलिंग कैपेसिटी के ऊपर। सपोज अगर एक 3 Star का रेटिंग का एयर कंडीशनर है और उसकी कूलिंग कैपेसिटी जो है वो आपको डेढ़ टन की इक्यावन सौ वाट मिल रही है, और सेम एक 5 Star रेटिंग के भी डेढ़ टन के एयर कंडीशनर की कूलिंग कैपेसिटी इक्यावन सौ वाट मिल रही है, तो दोनों ही एयर कंडीशनर जो है वो आपको सेम कूलिंग ही प्रोवाइड करेंगे और डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा केवल पावर कंजप्शन में। अब बात करते हैं कि दोस्तों 3 Star और 5 Star रेटिंग के एयर कंडीशनर के बीच में पावर कंजप्शन का कितना ज्यादा डिफरेंस होता है। पहले हम बात कर लेते हैं कि जो एयर कंडीशनर के अंदर आपको Star रेटिंग स्टिकर मिलता है, चाहे वो 3 Star का हो या फिर 5 Star रेटिंग के एयर कंडीशनर का हो, वहाँ पर आपको पावर कंजप्शन की भी डिटेल मेंशन होती है और ऊपर टॉप की ओर आपको जो है वो आईसेर वैल्यू की डिटेल्स मेंशन होती है। दोस्तों आईसेर वैल्यू से काफ़ी इंपैक्ट पड़ता है उस एयर कंडीशनर के पावर कंजप्शन का, और आईसेर वैल्यू जो है वो बी द्वारा कैसे निकाली जाती है हम उसके बारे में बात कर लेते हैं। बी द्वारा दोस्तों एयर कंडीशनर को लगातार 1600 घंटे तक टेस्ट किया जाता है अलग अलग टेम्परेचर में, अलग अलग वेदर कंडीशंस में, और जिस हिसाब से दोस्तों जो भी पावर कंजप्शन निकल के आता है उस हिसाब से उस एयर कंडीशनर को जो है वो आईसे रेटिंग दी जाती है। तो दोस्तों ये तो बी का जो एक स्टैंडर्ड पैरामीटर का क्राइटेरिया हो गया, लेकिन जो बी द्वारा हमें जो भी पावर कंजप्शन बताया जाता है वो एक्चुअल नहीं होता है, क्योंकि हर एक कंडीशन आपके घर की या वेदर की अलग अलग हो सकती है, तो पावर कंजप्शन भी डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है। एक्चुअल पावर कंजप्शन आपका एयर कंडीशनर कितना करेगा ये तो हम भी आपको 100% नहीं बता सकते हैं, क्योंकि दोस्तों बहुत से लोगों का यूसेज पैटर्न अलग अलग होता है। कोई एयर कंडीशनर को जो है वो 18 डिग्री या 20 डिग्री टेम्परेचर पे यूज़ करता है, कोई जो है वो 24 डिग्री, 25 डिग्री या फिर 23 डिग्री टेम्परेचर में यूज़ करता है। तो सिंपल सी बात है दोस्तों, जितने कम टेम्परेचर पर आप एयर कंडीशनर को यूज़ करेंगे, जैसे कि 18 डिग्री या 20 डिग्री, तो आपका एयर कंडीशनर जो है उतना ही ज़्यादा पावर कंजप्शन करेगा। वहीं पर दोस्तों अगर आप एयर कंडीशनर को जो है वो 24 डिग्री या 25 डिग्री टेम्परेचर पे यूज़ करते हैं तो कंपेयर टू कम टेम्परेचर के मुकाबले आपका एयर कंडीशनर जो है वो पावर कंजप्शन थोड़ा सा कम करेगा। तो आपके यूसेज पैटर्न के ऊपर डिपेंड करता है कि आप एयर कंडीशनर को कितने टेम्परेचर में यूज़ करते हैं, उस हिसाब से एक पावर कंजप्शन निकल कर आपके सामने आता है। लेकिन अगर हम एक स्टैंडर्ड कैलकुलेशन की बात करें जिससे कि हमें ये अंदाज़ा लगे कि एक एयर कंडीशनर जो है वो पावर कंजप्शन कितना करेगा। तो फॉर एन एग्जांपल दोस्तों, अभी आपको स्क्रीन पर एक 3 Star रेटिंग की और एक 5 Star रेटिंग के एयर कंडीशनर के Star रेटिंग स्टिकर दिख पा रहे होंगे। ये दोनों ही एयर कंडीशनर आपको 1 टन कैपेसिटी के देखने को मिलता है। और अच्छी बात यह है कि इन दोनों ही एयर कंडीशनर के अंदर जो कूलिंग कैपेसिटी आपको मिल रही है वो 3520 वॉट मिल रही है। अब यहाँ पर हम पावर कंजप्शन इन दोनों ही एयर कंडीशनर का कैसे निकाल सकते हैं, पहले हम 1 Ton 3 Star के एयर कंडीशनर के पावर कंजप्शन का कैलकुलेशन करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको कूलिंग कैपेसिटी जो है वो 3520 वॉट मिल रही है और आईसी रेटिंग आपको 4.0 मिल रही है। तो दोस्तों आपको कुछ भी नहीं करना है, जो भी कूलिंग कैपेसिटी मिल रही है उसको डिवाइड करना है आईसीआर वैल्यू से, यानी कि 3520 को हम डिवाइड करेंगे 4 से, तो यहाँ पर हमारे सामने वैल्यू आएगी 880। अब जो ये 880 है ये वॉट है और वॉट को आप कैलकुलेट ऐसे कर सकते हैं कि दोस्तों जैसे कि 1000 वॉट होता है तो उसका मतलब ये होता है कि एक यूनिट। तो वहीं दोस्तों अगर हमारे सामने जो वैल्यू आ रही है 880, तो इसको अगर हम यूनिट में कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ पर हमारे सामने जो वैल्यू आएगी वो आएगी 0.88। यानी कि दोस्तों ये जो 1 Ton 3 Star रेटिंग का एयर कंडीशनर है वो अगर 3520 कूलिंग कैपेसिटी में एक घंटे अगर काम करेगा तो 0.88 यूनिट जो है वो आवरली कंज्यूम करेगा। तो यहाँ पर हमारे सामने जो है वो आवरली यूनिट का कैलकुलेशन आ चुका है। आवरली यूनिट आने के बाद दोस्तों फॉर एन एग्जाम्पल अगर आप ये कैलकुलेट करना चाहते हैं कि अगर आप एयर कंडीशनर को 8 घंटे यूज़ करते हैं तो 30 दिन में आपका एयर कंडीशनर जो है वो कितना पावर कंजप्शन करेगा, यानी कि कितनी यूनिट कंज्यूम करेगा। तो दोस्तों सिंपल आपको ये कैलकुलेट करना है कि 30 दिन अगर आप एयर कंडीशनर को 8 घंटे के हिसाब से यूज़ कर रहे हैं तो आप एक महीने में एयर कंडीशनर को 240 घंटे यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर आप 240 इंटू आवरली यूनिट यानी कि 0.88 को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके सामने एक वैल्यू निकल कर आएगी 211, यानी कि आपका जो एयर कंडीशनर है वो अगर आप 8 घंटे 30 दिन तक लगातार यूज़ करते हैं तो 1 Ton 3 Star का एयर कंडीशनर जो है वो 211 यूनिट जो है वो मंथली कंज्यूम करेगा। वहीं पर अगर आप 6 महीने के हिसाब से कैलकुलेट करेंगे तो आपके सामने वैल्यू आएगी 1267, यानी कि आपका एयर कंडीशनर 6 महीने के अंदर 1267 यूनिट कंज्यूम करता है। सेम आप 1 Ton 5 Star के एयर कंडीशनर का भी कैलकुलेशन कर सकते हैं। जस्ट आपको ये करना है कि जो स्टिकर पर आपको डिटेल दिख पा रही है, फॉर एन एग्जाम्पल 3520 what cooling capacity और आईसीआर वैल्यू आपको 5.20 मिल रही है, तो 3520 को आप डिवाइड करेंगे 5.20 से तो हमारे सामने वैल्यू आएगी 676। तो 676 जो है वो वॉट है और अगर हम इसे 1000 वॉट यानी कि एक यूनिट के हिसाब से जो है वो कैलकुलेट करते हैं तो ये एयर कंडीशनर जो 1 Ton 5 Star का एयर कंडीशनर है ये एक घंटे के अंदर 0.68 यूनिट कंज्यूम करेगा। उसको अगर हम कैलकुलेट करेंगे कि सपोज अगर आप 8 घंटे एयर कंडीशनर को एक दिन में यूज़ करते हैं तो मंथली जो आपका एयर कंडीशनर है वो कितना पावर कंज्यूम करेगा। तो दोस्तों 40 घंटे हो रहे हैं, उसमें हम 0.68 को मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे सामने वैल्यू आएगी 163.2, यानी कि आपका जो ये 5 Star रेटिंग का एयर कंडीशनर है वो एक महीने के अंदर एक यूनिट जो है वो कंज्यूम करेगा। और 6 महीने के हिसाब से अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो हमारे सामने वैल्यू आएगी नौ सौ उनासी पॉइंट टू, यानी कि अगर आप एयर कंडीशनर को 8 घंटे डेली यूज़ करते हैं तो 6 महीने के अंदर आपका जो एयर कंडीशनर है वो नौ सौ यूनिट 5 Star रेटिंग का करता है। तो अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि दोस्तों 3 Star रेटिंग का जो एयर कंडीशनर है वो बारह सौ सड़सठ यूनिट जो है वो कंज्यूम कर रहा है। अगर आप एयर कंडीशनर को लगातार छः महीने यूज़ करते हैं और डेली का यूसेज जो है वो आपका आठ घंटे रहता हो, तो यहाँ पर अगर हम थोड़ा सा माइनस कर देंगे 3 Star रेटिंग के एयर कंडीशनर के यूनिट को 5 Star रेटिंग के एयर कंडीशनर के यूनिट से, तो यहाँ पर हमारे सामने वैल्यू आती है दो सौ अट्ठासी यूनिट। ये नहीं कि दोस्तों 5 Star रेटिंग का जो एयर कंडीशनर है वो दो सौ अट्ठासी यूनिट कम कंज्यूम करता है compare to 3 Star rating के एयर कंडीशनर के मुकाबले। और दो सौ अट्ठासी अगर हमारे सामने वैल्यू आ रही है और हम एक यूनिट की जो प्राइस है वो कैलकुलेट करते हैं दस रुपये के हिसाब से, तो दोस्तों 5 Star रेटिंग का जो एयर कंडीशनर है वो अट्ठाईस सौ अस्सी रुपये छः महीने के अंदर आपको सेव करके प्रोवाइड करेगा। तो यहाँ पर आपको ये जो है वो पावर कंजप्शन का एक कैलकुलेशन निकल कर सामने आता है। अब आप जो है वो अपने हिसाब से कैलकुलेशन कर सकते हैं। सपोज अगर आप एक 3 Star rating air conditioner लेना चाह रहे हैं या 4 Star रेटिंग का एयर कंडीशनर लेना चाह रहे हैं या 5 Star रेटिंग का एयर कंडीशनर लेना चाह रहे हैं, तो आपको पहले ये देखकर देखना है कि दोस्तों आपका यूसेज जो है वो डेली कितने घंटे का है और आप कितने समय के लिए एयर कंडीशनर को यूज़ करते हैं। उस हिसाब से आप आवर निकाल लें और उस हिसाब से दोस्तों आप एयर कंडीशनर की यूनिट को निकाल कर एक प्रॉपर कैलकुलेशन कर सकते हैं, जिससे कि आपको ये पता चलेगा कि आपकी यूसेज के हिसाब से आप कितनी कॉस्ट की सेविंग कर रहे हैं। दोस्तों लेकिन अगर आप एक सिंपल भाषा में समझें कि अगर आपका यूसेज जो है वो कम से कम रोज का 8 से लेकर 16 घंटे तक रहता है और आप साल भर में एयर कंडीशनर जो है वो मिनिमम 6 महीने या मैक्सिमम 10 महीने तक यूज़ करते हैं, तो ऐसे में आपको एक 5 Star रेटिंग का एयर कंडीशनर नहीं लेना चाहिए, जिससे कि दोस्तों आप पावर सेविंग जो है वो कर सकते हैं और अच्छी खासी कॉस्ट की सेविंग भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका यूसेज काफ़ी कम रहता है, 6 घंटे से कम डेली यूसेज रहता है और आप एसी को जो है वो केवल समर सीजन में ही यूज़ करते हैं और आपका यूसेज जो जो है वो कम से कम 5 महीने या 4 महीने तक ही रहता है, तो फिर आपको ऐसे में एक 3 Star रेटिंग का एयर कंडीशनर ही लेना चाहिए, क्योंकि दोस्तों 3 Star रेटिंग के एयर कंडीशनर जो होता है वो 5 Star रेटिंग के एयर कंडीशनर के मुकाबले 5 से लेकर दस हज़ार रुपये तक आपको सस्ते देखने को मिलता है। ऐसे में आप एक इनिशियल बाइंग कॉस्ट को सेव कर सकते हैं। तो आपको केवल ये करना है कि आपको अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से एक प्रॉपर तरीके से कैलकुलेशन करना है, जो कि मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से बताया है। उस हिसाब से आप अपने लिए एक बेस्ट Star रेटिंग का एयर कंडीशनर चूज कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा और इस वीडियो में जो हमने कैलकुलेशन बताई है वो आपको काफ़ी हेल्प करेगी एक बेस्ट Star रेटिंग के एयर कंडीशनर को अपने लिए चूज करने के लिए। दोस्तों अगर आप अपने लिए एक 3 Star, 4 Star या फिर 5 Star रेटिंग का एयर कंडीशनर परचेस करना चाह रहे हैं तो इस कैलकुलेशन को करें और अपने लिए एक बेस्ट मॉडल जरूर चुनें। और बेस्ट रिकमेंडेड मॉडल की जो लिंक है वो हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल करा दी है, आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से उन्हें चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड्स मेंबर के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और अगर आपकी कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, आपके सवालों का रिप्लाई आपको हमारी ओर से मिल जाएगा। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलता है बहुत जल्द एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।